दोस्तों आप सभी का स्वागत है Techno GF YouTube channel में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप वीवो के किसी भी मोबाइल में navigation setting को कैसे चेंज कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपके पास वीवो का कोई भी मॉडल है और आप अपने मोबाइल में नेविगेशन बटन को चेंज करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में जानकारी दूंगा और आपको नेविगेशन बटन का सेटिंग जो है उसको चेंज करके दिखाऊंगा ताकि आपका जो भी प्रॉब्लम है वो आपका सॉल्व हो जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को Subscribe कर लेना, Bell Icon भी प्रेस कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको मोबाइल के सेटिंग में जाना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से ऊपर स्लाइड करता हूँ और यहाँ पर देखिए आपको सेटिंग का एक ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको दोस्तों नीचे जाना है, सबसे नीचे। तो चलिए मैं इसको नीचे आ जाता हूँ स्लाइड करके, और यहाँ पर जब आप दोस्तों सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको एक सिस्टम का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक सिस्टम का ऑप्शन है दोस्तों, ये सिस्टम वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए सबसे ऊपर सिस्टम नेविगेशन का एक ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक कर लीजिए। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए आपके सामने इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ देखिए दो ऑप्शन है, एक गेस्चर नेविगेशन और एक है थ्री बटन नेविगेशन। तो आप देख सकते हैं अभी मैंने थ्री बटन नेविगेशन पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपको तीनों बटन दिख जाएगा कुछ इस तरह से। और अगर आप चाहते हैं कि इस सिस्टम में रखना तो रख सकते हैं, नहीं तो दोस्तों आप नीचे वाले पे क्लिक करेंगे गेस्चर नेविगेशन, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको साइड में आपको एक बटन मिलेगा। जब आप साइड में सेलेक्ट करेंगे तो आपका ऑप्शन खुलेगा, जैसे यहाँ पर देखिए फिंगर से बता रहा है। तो इस तरह से आप सिस्टम नेविगेशन को, सेटिंग को चेंज कर सकते हैं दोस्तों। तो ये था आज का छोटा सा वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलता हूँ अगले वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।